कर दो दो वस्त ह énormément कोशन रम पर्शों कर दो कि अब समुझे मैं नबर है सिख्स में हम लोग को पढ़णा है तो पतार्थों में परिवर्ते इसके बार में लोग जानकारी करना है और समझना है ठीक है तो इसमें हम लोग शुरुवात करेंगे देखिए सबसे पहले हम लोग पदार्थ के बारे में जानेंगे या पहले भी लेसन में पदार्थ के बारे में हम लोग जान चुके हैं और समझ चुके हैं कि पदार्थ किसे कहते हैं पदार्थ वेशा बस्तुए जो अस्थान गेरता हो जिसमें कुषिदर अभयमान हो उसे क्या बोलेंगे तो उसे पदार्थ बोलेंगे ठीके अब जो है इसमें क्या दिये गया है पदार्थों में परिवर्तन ठीके पदार्थों में किस किस परकार परिवर्तन होता है इसके परीवरतन एक हो दो परकार सर्थ होता है तो डूशा होता है दूसरा होता है दूसरा होता है रसायनिक परिवर्तन होता है एक रसायनिक परिवर्तन होता है आई इसमें हम लोग बारी बारी से समझेंगे आगे आप लोग को परिवर्तन है जैसे आप लोग अपने कोपी के कागज से छोटे-छोटे बच्चे जख्यें क्या करते हैं इसको कागज के मूड करके और नाव बना लेते हैं ठीके न आव पना लेते हैं कुछ दिर बाद जो है उसकागज के फीर खोल करके फिर कागज में परिवर्तन कर दिये तो वे परकीरिया किसमें आयेगा तो वे जो है भ्यूतिक परिवर्तन आएगे पिर कागज था कागज के मूड़ करके क्या कि कि हम लोग नाव बना लिए ठीक है ऑर नाव बना करके नाव को उस कागज को फिर खोण करके की तो यह परिवात्रं किसके उतर गताएगे बहुती पर वlaantन के अंदर गताएगे ठीक है एक दूसरा ही जांपल हम लोग समझेंगे जैसे जैसे क्या होता है जैसे जल जल अपलोग जांते हैं जल जो होता है एकीस अवस्था में होता है जल की अवस्था जो है तीन अवस्था होता है कौन कौन सा जल के तीन वस्था होता है ठूस, द्रोग और गेश तीन वस्था जल का होता है ठूस, द्रोग और गेश जैसे ठूस के अंतरगत क्या आजाएगा ठूस के अंतरगत जो है जैसे बर्फ क्या मैं जाएगा बर्फ किसके अंतरगत आगे है ठूस के अंतरगत आगे द्रोग के अंतरगत क्या आगा जैसे पानी यह द्रोग के अंतरगत आजाएगा ठीक है और पानी को जैसे ही गरम करते हैं तो वह भाप बनता है वह जो है क्या होता है गरम होकर कि ऊपर उडने लगता है तो पानी किस रूप में तो गैस के रूप में उपण हो गया ठीकर तो जलकी कितने वास्था है ठोस दरव और गैस याँनि हम लीख सकते हैं भाब ठीक है जैसे ही आप आपके घरों में जु है खाना बंता है तो चावल पकाने से पहले पानी को गरम होता है तो क्या होता है भाब बन के उड़ेने लगता है ठीक है तो गैस के रूप में ठीक है ठोस दराओ और गेस तीन अवस्थाओं में जल्द पाय जाता है म्मों समझना युजमी जाता है जयासे कोई जल है और अगर उसको ज्यादा थ giy जाए तो क्या हुआ जाए गए ऑज जाएगा ठीक है जाता हो एक चिरनेटा कर दीए जाए तो क्या हो जय परवन जाएगा और पहले जो था थोश में परवर्तन कर दी क्या वह ऑल चांगा बोल्टी किया नर्गत आएंगे या चीज Forgive Mr. चुक्ज के बहुती कि रिए का लाइब है जैसे हम लोग Russian assire टालेंगे वेशवेसर में लोग क्या करेंगे कि करके के समझने इसमें तीसरे पले समझने लिए कि जैसे मोंबबति को मूबदी आप लोग दिवाली में जलाते हूं देखिये कोई-पोई मोंबदी कि होता है क्या होजता है वह पिहल जाता है ठीकि क fusion का जो physiologist नुजना मुंबवाती का जलना हो क्या होता है और मुंबवाती मुंफायन जब पिघलना तो फिर ऊसको क्या कर सकते हैं तो फिर उसको दुeler बना शेके भी ऑarna हैं ईफ भूफ परिवर्थन के नतरगत यह वो मिस अंग जए हो जानने के और समझे है ताइड सब्सक्रशन परिश्हार निए आसायनिट परिवर्थन जयने जैसे कोई कागे ज़य मुष्ञ अगर बनाना हो गा तो कैसा बनाई गर तो तो मूड़े है उसको क्या करना कुंदा पड़ेगा का करके बनाना परेगा तो शक्तक यह परदाब लुटा है उसका डिजाइन अगर बनाना होगा तो उसको काटना पड़ेगा काट कर के उसको क्या करेंगे अच्छा परोवक बनाएंगे क्या उस जहाज को फीर वैसे कागल में परिवर्तन कर सकते हैं वैसार नहीं कर सकते हैं ठीक वेर सब किसके अंतर गताएंगे जैसे थो दूसरा इंठ हमको समझेंगे जैसे आप लोग के घर में जो खाना होता है हाना जो जालत देरों तक रखता आता है तो अक्सत गरणी में एक खुराब हो जाता हुए कि उस gain तो खाणा ऑख दो गार कर सकते दो आच्छा नहीं कर सकते पूंड कि जति लूहें में जंग लग जाना इस protecting आई इस ह ह्लाइन परवर्थन बचाने । आज की बिलुन बीचा विजीं इसके लिए करते हैं